Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I hope you are safe and fine. So आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे फर्दर promotions of RRB PO, जिसमें हम जानेंगे कि RRB PO यानी कि ऑफिसर स्केल वन को ऑफिसर स्केल टू जाने में कितना टाइम लगता है और ऐसे कौन से एग्जाम्स हैं जिनको दे करके वो इस पोजीशन को यानी कि ऑफिसर स्केल टू की पोजीशन को जल्दी ही अचीव कर सकता है और कितने टाइम में। सो, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then do subscribe it and hit the bell icon. So, जब आप एक RRB PO का एग्जाम क्लियर करते हैं तो आप एक बैंक में जाते हैं एज अ पीओ यानी कि प्रोबेशनरी ऑफिसर। सो इस प्रोबेशन पीरियड को कंप्लीट होने में आपका लगता है two years and two years के बाद आप कहलाए जाएंगे assistant manager. So assistant manager आप पहले भी होते हैं जब आप ये एग्ज़ाम क्लियर करते हैं, पर तब आपकी एक आइडेंटिटी होती है एज अ पीओ एंड जब आपका प्रोबेशनरी पीरियड ख़त्म हो जाएगा तब आपकी आइडेंटिटी हो जाएगी असिस्टेंट मैनेजर की, तब आपको पीओ नहीं कहा जाएगा, assistant manager of the bank कहा जाएगा। सो, ये मैंने आपको बता दिया प्रोबेशनरी पीरियड के बारे में। Then next question आता है कि ऑफिसर स्केल वन यानी कि पीओ से स्केल टू में जाने के लिए आपको कितना टाइम लगता है। सो यूजुअली आपका जो ये टाइम होता है वो होता है सिक्स इयर्स का, यानी कि जब आप एक, एक बैंक का एग्ज़ाम क्लियर करके RRB PO बनते हैं और उसके बाद ऑफिसर स्केल टू जाने के लिए आपको लगते हैं सिक्स इयर्स। पर दो ऐसे एग्ज़ाम्स होते हैं जिनको क्लियर करने के बाद आप इसके लिए पहले ही एलिजिबल हो सकते हैं एंड वो होते हैं JIB and CAIB. So in exams को क्लियर करने के बाद आपका ये जो टाइम पीरियड है ना वो रिड्यूस होके हो जाएगा फोर इयर्स का, यानी कि पीओ से ऑफिसर स्केल वन से आपको ऑफिसर स्केल टू जाने में तब टाइम लगेगा फोर इयर्स का। सो, ये जो एग्ज़ाम्स होते हैं इनकी एक पर्टिकुलर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है जिसको कंप्लीट करने के बाद ही आप ये एग्ज़ाम्स दे सकते हैं एंड इनका एक पर्टिकुलर सिलेबस होता है एंड ये भी आपके यूजुअल एग्ज़ाम्स के तरीके ही होते हैं। सो, इन एग्ज़ाम्स को क्लियर करके आपके कुछ फर्दर इंक्रीमेंट्स भी होते हैं एंड आपका जो टाइम पीरियड है वो भी रिड्यूस हो जाएगा और आप जल्दी ही एलिजिबल हो जाएंगे ऑफिसर स्केल टू के लिए। Then एक और क्वेश्चन आता है, क्या क्लर्क भी इसके लिए एलिजिबल होते हैं? तो येस, इसके लिए क्लर्क भी एलिजिबल होते हैं और इस एग्ज़ाम को दे करके वो जो अपने फर्दर प्रमोशंस हैं वो जल्दी ही अचीव कर सकते हैं। I hope आपके डाउट क्लियर हो गया होगा कि ऑफिसर स्केल वन को ऑफिसर स्केल टू जाने में कितना टाइम लगता है और कौन से ऐसे एग्ज़ाम है जिन्हें दे करके वो उसे जल्दी ही अचीव कर सकता है। एंड मैंने आपसे एक और बात कही इंक्रीमेंट की। सो अगर आप चाहते हैं कि हम इंक्रीमेंट पे भी एक और वीडियो लाएं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, जिसमें हम RRB PO and RRB clerk के फर्दर इंक्रीमेंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। सो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। सो अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है then do like the session. अगर आपके कोई भी डाउट्स, कोई भी सजेशंस हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then do subscribe it and hit the bell icon, जिससे हमारे चैनल के सारे नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। Thank you so much.